नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है गणेश चतुर्थी, जो कि हिंदू धर्मशास्त्र के अनुसार बहुत प्रमुख त्योहारों में से एक माना जाता है। इसे विनायक चतुर्थी भी कहा जाता है। मान्यता है इस दिन बुद्धि, समृद्धि और सौभाग्य के देवता श्री गणेश जी का जन्म हुआ था। ये जो पर्व होता है, जब आप गणेश जी की सेवा करते हैं इस समय पर, तो आपके सभी विघ्न हरते हैं, आपको बुद्धि की प्राप्ति होती है, शुभ लाभ की प्राप्ति होती है। तथा ऐसी मान्यता है अगर आप नियम से, यानी अगर आप तीन साल का नियम ले लेते हैं कि तीन साल हम लगातार गणेश जी की स्थापना अपने घर में करेंगे और पूर्ण श्रद्धा भक्ति के साथ आप जो है पूजा पाठ का नियम का पालन करते हुए अगर उन्हें अपने घर पर स्थापित करते हैं तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं आती है, सौभाग्य की प्राप्ति होती है और कोई कितना भी बड़ा कार्य रुक गया हो जीवन में, कभी भी आपका वो कार्य जो है अटकेगा नहीं और पूर्ण रूप से पूर्णता लेगा, यानी कि सब कार्य जो है बिना विघ्न के पूरे होते जाएंगे। आप जब गणेश जी की मूर्ति को अपने घर में लेकर आते हैं तो उस दिन जो है आपको शुभ समय के अनुसार ही स्थापना करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप राहु काल में या अशुभ समय पर स्थापना करते हैं तो गणेश जी की मूर्ति आपको शुभ फलों की प्रा-, जो प्राप्ति है वो नहीं करवाती है। ये त्यौहार जो है पूरे दिन दस दिन तक चलता है, परंतु आप जो है गणेश जी की स्थापना अगर पूर्ण नियम से करते हैं, जैसे मैंने कहा तीन साल का नियम लेते हैं या चार साल का, पाँच साल का नियम लेते हैं, तब आप जो है डेढ़ दिन, दो दिन, तीन दिन या चार दिन, जैसे आपके पंडित जी आपको बताएं उस हिसाब से आप जो है उन्हें अपने घर में स्थापित कर सकते हैं। दस दिन तक ये त्यौहार मनने के बाद गणेश जी का जन्म उत्सव जो है गणेश चतुर्थी से शुरू होकर अनंत चतुर्दशी के दिन समाप्त होता है। अब आप जब गणेश जी की स्थापना करते हैं आपको पंचांग का बहुत ध्यान रखना है। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद यानी कि भादो माह की शुक्ल पक्ष चतुर्थी जो चतुर्थी है वो भगवान श्री गणेश के जन्म के साथ हुई थी। उनके जन्म जन्म दिवस पर ही गणेश चतुर्थी को जो है बहुत शुभ माना जाता है। अगर आप देखेंगे तो ये जो त्यौहार है साल के अनुसार जैसे या तो अगस्त में आता है या सितंबर महीने में आता है। इस बार गणेश चतुर्थी जो है दो सितंबर को मनाई जाएगी। गणेश चतुर्थी की जो स्थिति और स्थापना के शुभ मुहूर्त रहेंगे वो इस प्रकार रहेंगे। गणेश चतुर्थी की स्थिति जो रहेगी वो रहेगी दो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस। साथ ही साथ गणेश चतुर्थी तिथि प्रारंभ जो होगी वो दो सितंबर से लेकर दो हज़ार उन्नीस को जो है सुबह चार बजकर पचास मिनट से शुरू हो जाएगी और जो तिथि समाप्त होगी वो होगी तीन सितंबर दो हज़ार उन्नीस की रात को एक बजकर पचास मिनट तक। गणेश जी की स्थापना और पूजा का समय जो रहेगा, यानी आप गणेश जी की मूर्ति की स्थापना किस समय पर करेंगे तो दो सितंबर की सुबह ग्यारह बजकर पाँच मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर छत्तीस मिनट का जो समय है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ है।
सर्व मंगल है, यानी आप इस समय पर स्थापना अगर करेंगे तो आपके जीवन में आपको बहुत से सौभाग्य की प्राप्ति होगी। ये अवधि जो रहेगी दो घंटे इकतीस मिनट की रहेगी कुल मिलाकर, और दो सितंबर को चंद्रमा नहीं देखने का जो समय रहेगा वो सुबह आठ बजकर पचपन मिनट से लेकर नौ बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। ये जो अवधि रहेगी बारह घंटे दस मिनट की कुल अवधि मानी जाएगी। अब गणेश जी की स्थापना कैसे करेंगे उसके बारे में भी आपको बता बताते हैं। श्री गणेश जी की स्थापना गणेश चतुर्थी के दिन मध्यांत में की जाती है। मान्यता है गणेश जी का समय, जो जन्म का समय था वो मध्यांत काल में होता है, यानी दोपहर के समय हुआ था। साथ ही इस दिन चंद्रमा देखना वर्जित माना जाता है। ऐसा माना जाता है अगर आप चंद्रमा इस इस दिन देखते हैं, जो मैंने अवधि आपको पहले बताई उस समय पर अगर आपने देख लिया तो आपके जीवन में आपको कभी ना कभी जो है ऐसा एक समय आएगा जब समाज में आपकी निंदा होगी या आप पर जो है अपमान की स्थितियाँ बन सकती हैं। तो ख़ास तौर पर इस दिन ध्यान रखें, चंद्रमा नहीं देखें। गणपति जी की स्थापना की विधि इस प्रकार रहेगी। आप चाहे बाज़ार से खरीद के लाएं या अपने हाथों से गणेश जी की जो है मूर्ति बनाएं, उन्हें स्थापित करें और उस समय पर आपको उनके लिए वस्त्र, फूल, हार और दुर्वा का बहुत महत्व माना जाता है। गणपति जी की स्थापना करने से पहले स्नान करने के बाद आप नए या साफ धुले हुए कपड़े जो बिना कटे फटे हुए हों, यानी कि जो पूर्ण रूप से सिले हुए हों, अच्छे हों, सुंदर हों कपड़े, वैसे कपड़े पहने आप। इसके बाद अपने माथे पर तिलक लगाएं और पूर्व दिशा की ओर मुख कर कर आसन पर बैठ जाएं। आसन जो है वो भी कटा फटा या जला हुआ नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ आप जो है इसमें पत्थर के आसन का इस्तेमाल नहीं करेंगे या आप जो है लकड़ी के पटे का इस्तेमाल नहीं करेंगे। आसन जो होगा ऊनी आसन होना बहुत शुभ माना जाता है। गणेश जी की प्रतिमा को जो है आप किसी लकड़ी के पटरे पर रखेंगे, उसमें गेहूं, मूंग, ज्वार के ऊपर जो है लाल वस्त्र बिछाकर जो है आप स्थापित कर सकते हैं। गणपति जी की स्थापना जब करेंगे तो उनकी प्रतिमा के दाएं बाएं आपको रिद्धि सिद्धि जो है प्रतीक स्वरूप एक एक सुपारी ज़रूर रखनी चाहिए, तभी आपकी जो है पूर्ण रूप से गणपति जी की स्थापना पूरी होगी। अब पूजा पाठ आप कैसे करेंगे? आप जो है गणपति जी की स्थापना के बाद पूजन विधि जो है सबसे पहले घी का दीपक जलाएंगे, इसके बाद पूजा संकल्प लेंगे, फिर गणेश जी का ध्यान करके उनके उप-, उनके ऊपर जो है थोड़ा सा जल या गंगा जल जो है आप छिड़केंगे। इसके बाद गणेश जी को स्नान कराएंगे, सबसे पहले जल से, फिर पंचामृत जो कि दूध, दही, घी, शहद और चीनी का मिश्रण होता है, और पुनः शुद्ध जल से स्नान कराएंगे। अगर आपने मिट्टी की मूर्ति बनाई है या इको फ्रेंडली मूर्ति बनाई है तब आप सिर्फ गंगा जल छिड़क कर ही जो है उनको स्नान करवा देंगे। अब गणेश जी को वस्त्र चढ़ाएंगे। अगर वस्त्र नहीं है तो आप जो है एक जो मौली होती है लाल रंग की, जिसे हम पूजा के उसमें प्रयोग करते हैं, या जो एक सफ़ेद सूती नाड़ा होता है, उसी का वस्त्र बनाकर आप जो है गणेश जी को अर्पित करेंगे। इसके बाद गणेश जी की प्रतिमा पर सिंदूर, चंदन, फूल और फूलों की माला अर्पित करेंगे।
अब जो है आप गूगल की धूप बत्ती जो होती है वो बहुत शुभ मानी जाती है इस समय पर, तो वो ज़रूर जलाएं आप। दूसरा दीपक जलाएंगे जो कि तेल का होगा। उसके बाद आप उस दीपक को वहीं रखकर आप जो है अब नौवेज चढ़ाएंगे या आप जो है मोदक चढ़ा सकते हैं। अगर आप मोदक नहीं बनाना जानते हैं तो मैं कहूँगी इस समय पर बाज़ार में जो बेसन के लड्डू मिलते हैं आप वो ज़रूर ख़रीद के लाएं और उसके बाद उन्हीं का भोग जो है और दूध का एक ग्लास आप ज़रूर गणेश जी के सामने रखें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी पूर्ण जो है मनोकामनाएं पूरी होंगी। साथ ही साथ आप जो है इस समय पर दुर्वा की माला या दुर्वा अर्पित करें। दुर्वा को आप जो है पूरे आसपास गणेश जी के रखकर उसके ऊपर स्थापना करें तो आप देखेंगे आपकी जो पूजा है वो किस प्रकार से सफल होती है। जब आप गणेश जी की स्थापना करते हैं तो गणेश जी की स्थापना के बाद आपको गणपति जी की आरती सुबह शाम ज़रूर करनी है। आरती में आपको कपूर ज़रूर लेना है और साथ ही साथ अगर आप इसे घी में डुबो कर आप जो है तीन बत्ती बना कर दिया जलाते हैं आरती के समय पर, आप दीपक में तीन बत्ती जलाएंगे और घी का दीपक जलाएंगे तो वो भी जो है आपकी आरती पूर्ण रूप से स्वीकारी जाए। अब जब आप गणेश जी की परिक्रमा करेंगे जहाँ पे आपने स्थापना करी है तो परिक्रमा जो होगी केवल एक बार ही आप गणेश जी की परिक्रमा करेंगे, इससे अधिक परिक्रमा नहीं करनी है। भूल चूक, छोटी बड़ी भूल चूक के लिए क्षमा याचना मांगेंगे और गणेश जी की जन्म कथा जो कि आपको आसानी से पुस्तक बाज़ार में मिल जाएगी, आप उसे ज़रूर अगर दिन में एक बार कभी भी आपको समय मिलता है तो उनके सामने बैठकर आप ज़रूर जो है कथा को पढ़ें। अब गणेश जी की स्थापना करने के बाद आप देखेंगे कि आपके जीवन में जो है बहुत से कार्य अपने आप बनने लगेंगे, जीवन में सभी विघ्नों का नाश होगा। साथ ही साथ गणेश जी की जब आप पूजा आरती कर लेते हैं उसके बाद जो प्रसाद रहेगा वो आप जो है छोटे बच्चों को ज़रूर खिलाएं। छोटे बच्चे जो आपके आसपास रहते हैं या अगर आप उन्हें बुला सकते हैं अपने घर में आरती के लिए या पूजा पाठ के लिए तो उन्हें अपने साथ में ज़रूर बुलाएं। और आरती करते समय इस बात का ध्यान रखें कि अगर पूरा परिवार उस समय पर आरती गाता है या सुनता है तो वो भी बहुत ज़्यादा ही अच्छा माना जाता है। इस समय पर घर में जो है मांस मदिरा का सेवन नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार का तामसिक जो कार्य है वो नहीं होना चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन होना चाहिए, साथ ही साथ शुद्धता का घर में पूर्ण रूप से ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी दोस्तों।